देश की आर्थिक राजधानी मुंबई इन दिनों कोरोना की सबसे बुरी मार झेल रही है। 27 मई तक यहां कोरोना के चौंतीस हज़ार अठारह मामले आ चुके हैं, जबकि पूरे महाराष्ट्र में छप्पन हज़ार नौ सौ अड़तालीस मरीज मिले हैं। यानी पूरे महाराष्ट्र में जितने केस है उसका 60% अकेले मुंबई में ही है। महाराष्ट्र में 36 में से 35 जिलों में 22,930 मामले ही हैं। इतना ही नहीं, देश के 29 राज्यों को भी मिलाकर उतने मरीज नहीं होते जितने मरीज अकेले मुंबई में हैं। 29 राज्यों में 33,090 से ज़्यादा मामले मिल चुके हैं, जबकि देश के 30 राज्यों में कुल मिलाकर एक हज़ार अट्ठासी मौतें हुई है और सिर्फ मुंबई में एक हज़ार सत्तानवे मौतें हो चुकी है। देखिए ये तस्वीर, 29 राज्य जहां कुल मिलाकर भी मुंबई जितने मामले नहीं हैं। मई में कोरोना की रफ्तार काफ़ी बढ़ गई। 30 अप्रैल तक देश में 33,610 मामले थे, लेकिन 27 मई तक मामले 371% बढ़कर एक लाख अट्ठावन हज़ार तीन सौ तैंतीस हो गई है। जबकि मुंबई में मई के महीने में कोरोना की रफ्तार देश के मुकाबले 10% ज़्यादा रही। मुंबई में 30 अप्रैल तक 7,061 मामले थे, जबकि 27 मई तक चौंतीस हज़ार अठारह मामले हो गए थे। यानी मुंबई में 30 अप्रैल के बाद कोरोना ने रफ्तार पकड़ी। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना मरीजों की हेल्थ फैसिलिटी को 3 कैटेगरी में बांटा है: कोविड अस्पताल, Covid health care centre, Covid care centre. Maharashtra में 276 और मुंबई में 41 कोविड अस्पताल है। Covid health care centre Maharashtra में चार सौ तिरपन है तो मुंबई में 25। कोविड केयर सेंटर महाराष्ट्र में सोलह सौ तिरयालीस है तो मुंबई में चार सौ तिरसठ है। मुंबई के 41 कोविड अस्पतालों में 6,420 आइसोलेशन बेड है, जिनमें से 5,020 बेड कंफर्म केस और 1,400 बेड सस्पेक्टेड केस के लिए है। आइसोलेशन बेड के अलावा 3,309 ऑक्सीजन सपोर्ट और आठ सौ पैंसठ आईसीयू बेड है, तीन सौ तीन पर वेंटिलेटर भी है। मुंबई में कोरोना संक्रमण तेजी से फैलने का 3 कारण बताया जा रहा है, जिसमें से पहला कारण है कि मुंबई सबसे घनी आबादी वाला शहर है। यहाँ करीब 1.5 करोड़ की आबादी रह रही है। यहाँ हर एक किलोमीटर के दायरे में बत्तीस हज़ार से ज़्यादा लोग रहते हैं, इसलिए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी कम हो जाता है। दूसरा कारण ये है कि आर्थिक राजधानी होने की वजह से ऑफिस के काम से विदेशियों को मुंबई आना जाना लगा रहता है। मुंबई के लोग भी दूसरे देश आते जाते रहते हैं। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ India के आंकड़ों के मुताबिक मार्च और अप्रैल में मुंबई एयरपोर्ट पर साढ़े चार लाख अंतर्राष्ट्रीय और साढ़े सोलह लाख घरेलू यात्रियों का मूवमेंट रहा था। तीसरा कारण ये बताया जा रहा है कि मुंबई में कोरोना का पहला मरीज 6 मार्च को मिला था। इसके बाद से ही 17 मार्च से यहाँ लॉकडाउन लग गया था, लेकिन लोकल ट्रेन और बसें तब भी भी चल रही थी। सरकार की अपील के बावजूद लोग भीड़-भाड़ वाली लोकल ट्रेन और बसों में सफ़र कर रहे थे, लेकिन बाद में 23 मार्च से पूरी तरह से लॉकडाउन लग गया, लेकिन लोग फिर भी सोशल डिस्टेंसिंग और लॉकडाउन का पालन नहीं करते नजर आ रहे हैं। ये सबसे बड़ा कारण है कि मुंबई में संक्रमण ज़्यादातर फैल रहा है।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।